चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। Economics का ये पार्ट थ्री है। जिन लोगों ने नहीं देखे हैं प्रीवियस पार्ट वो जा करके देख सकते हैं बाद में, लेकिन पहले आप इसको देख लीजिए। आप लोग जानते हैं, अगर आप लोगों ने पार्ट टू देखा होगा तो उसमें मेरी बैटरी डाउन हो गई थी लैपटॉप की, तो इस वजह से मैं नेक्स्ट ये वाला सस्टेनेबल डेवलपमेंट है ये बच गया था हमारा। चलिए हम पहले सस्टेनेबल डेवलपमेंट के बारे में देख लेते हैं, फिर इनका एक साथ में हम लोग कंपेयर करेंगे। ओके, तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट होता है, इसको हिंदी में कहते हैं सतत विकास। ओके, इसको कहते हैं सतत विकास। अब देखिए सतत विकास का मतलब क्या हुआ? सतत विकास का मतलब है ना केवल हमें डेवलपमेंट करना है, बल्कि हमें ऐसा डेवलपमेंट करना है जो लगातार होती रहे। ऐसा नहीं है, मान लेते हैं एक ग्राफ है, आप लोग चार्ट के बारे में जानते होंगे तो चार्ट कैसे बनाए जाते हैं, अगर नहीं जानते तो मैं बाद में आपको कभी सिखा दूंगा। ओके, जैसे मान लेते हैं कोई डेवलपमेंट हुआ, यहाँ से स्टार्ट हुआ डेवलपमेंट होना, अब कुछ सालों तक जैसे दस बीस सालों तक डेवलपमेंट हुआ, लेकिन बाद में डेवलपमेंट नहीं हो रहा है और ग्राफ ऐसा हो, तो इस तरह का अगर डेवलपमेंट होगा, इस तरह का ग्राफ होगा, तो इसे हम सस्टेनेबल डेवलपमेंट नहीं कहेंगे। सस्टेनेबल डेवलपमेंट के लिए हमें क्या आवश्यकता है, भले ही जो डेवलपमेंट है वो हल्की गति से हो लेकिन लगातार होते रहे, ऐसा नहीं है कि उसका ग्राफ नीचे आ जाए। तो इस तरह का जो डेवलपमेंट होगा उसे हम क्या बोलेंगे, सस्टेनेबल डेवलपमेंट बोलेंगे। ओके, तो यानी कि सतत विकास का मतलब यही है कि जो प्रक्रिया सतत चलती रहे उसी को सस्टेनेबल डेवलपमेंट कहेंगे। अब आप लोगों ने देखा था कि जो इंक्लूसिव डेवलपमेंट था उससे कैसे अलग है। देखिए सस्टेनेबल डेवलपमेंट हम कब कर सकते हैं, जब हम इसमें पर्यावरण को भी ऐड कर दें। ओके, जब हम पर्यावरण को भी ध्यान रखेंगे तभी हम क्या कर सकते हैं, सतत विकास कर सकते हैं। अगर मैं एक एग्जाम्पल आपको दूं, हमें विकास करने के लिए कोई भी डेवलपमेंट होता है उसे करने के लिए हमें किसकी आवश्यकता होती है, संसाधनों की। किसकी आवश्यकता होती है, रिसोर्स की। अब मान लीजिए हम डेवलपमेंट करने की प्रक्रिया में हमने इन संसाधनों का उपयोग करना स्टार्ट किया और एक समय ऐसा आया, मान लेते हैं कि हमने जो ईंधन है, जो फ्यूल है, ओके, उसका इतना ज़्यादा उपयोग कर लिया कि जो हमारी भविष्य की पीढ़ियां हैं उनके लिए फ्यूल यानी कि ईंधन बचा ही नहीं, तो क्या होगा, वो डेवलपमेंट क्या होगा, क्या वो सस्टेन रहेगा? नहीं, क्योंकि जब ईंधन पर ही सारी चीज़ें चलती हैं और बाद में ये नहीं रहा तो क्या होगा, डेवलपमेंट रुक जाएगा। इसी तरह संसाधनों में अगर हमने वायु की गुणवत्ता को ध्यान नहीं रखा तो क्या हुआ, एक समय ऐसा आएगा कि लोग स्वच्छ वायु ही ना ले पाए, तो वो लोग क्या करेंगे, वो लोग डेवलपमेंट कर पाएंगे क्या, उनकी स्वास्थ्य बेकार होने लगेगा और ये क्या होगा, सस्टेनेबल डेवलपमेंट का हमारा गोल है वो अचीव नहीं कर पाएंगे। तो इसमें क्या ध्यान रखा जाता है, जब हम डेवलपमेंट करते हैं तो उसमें हम दो चीज़ें ध्यान रखते हैं, एक पर्यावरण को, यानी कि जो पर्यावरण है उनको ध्यान रखते हैं, और साथ में हम लोग ध्यान रखते हैं कि जो भविष्य की पीढ़ियां हैं जैसे कि जो हमारे बच्चे आएंगे लाइफ में या उनके बच्चे के बच्चे होंगे, उनके लिए संसाधनों की कमी ना पड़े, यानी कि भविष्य की पीढ़ियों, जो भविष्य की पीढ़ियां होती हैं उनकी आवश्यकताओं को ध्यान में रखते हुए हम क्या करते हैं, विकास करते हैं। तो इसी को हम कहते हैं सस्टेनेबल डेवलपमेंट। अब देखिए मैं आपसे पूछता हूँ कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट क्या है, तो आप कहेंगे सस्टेनेबल डेवलपमेंट एक ऐसा डेवलपमेंट है जब हम विकास करने की प्रक्रिया में, जब हम भविष्य की पीढ़ियों की आवश्यकता का ध्यान रखते हुए विकास करते हैं तो इस प्रक्रिया को सस्टेनेबल डेवलपमेंट कहते हैं, जिससे क्या हो, सतत विकास होता रहे। ओके, तो इसी के लिए क्या कहेंगे, सस्टेनेबल डेवलपमेंट कहेंगे। अब आप लोग एक कॉपी पेन उठा लीजिए, उसमें लिख लीजिए, जिससे क्या होगा, बहुत आपको आसानी होगी। अब देखिए सस्टेनेबल डेवलपमेंट है, इसको हम कैसे अचीव कर सकते हैं। ओके, तो हमें क्या करना पड़ेगा, क्योंकि आपने अभी देखा हम विकास करने की प्रक्रिया में क्या करते हैं, संसाधनों का उपयोग करते हैं। जब संसाधनों का उपयोग हमें क्या करना होगा, कम करना होगा। अगर हम संसाधनों का उपयोग कम करना चाहते हैं तो कैसे कर सकते हैं, तो हमें क्या करना होगा, इन संसाधनों को, जो ये संसाधन है इसका क्या करना होगा, हमें उपयोग करना होगा, लेकिन कैसे, इसका हमें दक्षतापूर्ण उपयोग करना होगा। कैसा उपयोग करना होगा, दक्षतापूर्ण उपयोग करना होगा। जब हम इसका दक्षतापूर्ण उपयोग करेंगे तभी हम क्या करेंगे, संसाधनों की बचत कर सकते हैं, संसाधनों का संरक्षण कर सकते हैं। ओके, अब देखिए यहाँ पर आप लोग कहेंगे कि हम दक्षतापूर्ण अनुकूलतम उपयोग कैसे कर सकते हैं संसाधनों का, तो आपको क्या करना है, जो ये संसाधन है इसका हम क्या कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं। फिर क्या कर सकते हैं हम, इसी संसाधन का एक बार हमने उसका यूज किया, अब फिर हम उसको क्या कर सकते हैं, रीयूज कर सकते हैं। ओके, क्या कर सकते हैं, रीयूज कर सकते हैं। रीयूज के बाद में हम क्या कर सकते हैं, उसे रिसाइकिल कर सकते हैं, उसे हम रिसाइकिल कर सकते हैं। रिसाइकिल करने के बाद भी हम क्या कर सकते हैं, उसे फिर से हम रीयूज कर सकते हैं। अब देखिए मैं इसको बताता हूँ क्या ये कैसे करना है। और इसके अलावा एक विकल्प और होता है कि हम इसके अदर अल्टरनेटिव जो विकल्प हो वो खोजिए। अब देखिए इसको मैं एक एग्जाम्पल के रूप में समझाता हूँ। जैसे मान लेते हैं एक बॉटल है, ओके, एक बॉटल है जो इस तरह की बॉटल है, ये आपने इसमें पानी था, आपने इसमें पानी यूज़ कर लिया, ओके, ये बॉटल है मान लीजिए। अब इसका आपने पानी यूज़ कर लिया, अब ये खाली बॉटल है, इसको आप फेंक दें, ओके। फेंकने के अलावा क्या कर सकते हैं आप, इसका यूज़ कर सकते हैं, मतलब रीयूज़ कर सकते हैं। आप इसमें दोबारा से पानी भर लें, दोबारा और किसी चीज़ में इसको यूज़ कर लें। अब मान लेते हैं आप, आपने इसका यूज़ किया, रीयूज़ किया, और रीयूज़ करने के बाद क्या कर सकते हैं, आप इसे रिसाइकिल कर सकते हैं। मान, मानते हैं कि अब ये टूट फूट गई है, तो आप जाकर के इसे एक डस्टबिन में डाल दें, जिसमें जैसे कि हम लोग जानते हैं अभी हमारे यहाँ दो तरह की डस्टबिन रखी जाती है, एक ग्रीन और दूसरा होता है वो गीला कचरा जिसमें रखा जाता है, और दूसरा सूखा कचरा। तो आप लोग इसमें डालें, डालेंगे तो क्या होगा, ये जो कूड़ा है ये फैक्ट्री में जाएगा और फैक्ट्री में जा करके जो भी ये कचरा होगा इस बॉटल से दोबारा से एक बॉटल या दूसरी वस्तु बनाई जा सकती है। तो इसका क्या हो गया, रिसाइकिल हो गया। यानी कि इस बॉटल को जब हमने रीयूज किया, रीयूज करने के बाद में हमने फिर से इसको रिसाइकिल करने के लिए फैक्ट्री में भेजा, फैक्ट्री में जाकर के ये दोबारा से एक, फिर से एक बोतल में इसको कन्वर्ट कर दिया गया। तो क्या हुआ, एक ही संसाधन था, यानी कि बोतल एक ही है, इसका हमने बार बार उपयोग किया, इसलिए क्या हुआ, इसकी दक्षता बढ़ गई ना। इसके अलावा हम क्या कर सकते हैं, फिर से इसका रीयूज कर सकते हैं। मानते हैं जी जो बॉटल थी ये जो कारखाने से निकल के आई, फिर से हमने इसका यूज किया, फिर से हम इसका रीयूज कर सकते हैं ना। इसके अलावा हम क्या कर सकते हैं, इस बॉटल को, इस बॉटल है, इसके अलावा हम इसका अल्टरनेटिव ढूंढ सकते हैं। जैसे कि अभी हम प्लास्टिक की बोतल का उपयोग करते हैं, इसके अलावा हम और सारी बोतलों का भी उपयोग कर सकते हैं, जैसे कि स्टील हो गया, या स्टील के अलावा जो बांस के भी अब काफ़ी ज़्यादा और लकड़ियों की भी काफ़ी ज़्यादा चीज़ें आती हैं जो बायोडिग्रेडेबल होती है, यानी कि पर्यावरण में वो जल्दी से नष्ट हो जाती हैं, वो वहाँ पर मिल जाती हैं। ओके, तो हम ऐसी चीज़ों का भी उपयोग कर सकते हैं। तो आपने क्या देखा कि हम जो संसाधन है उनका दक्षतापूर्ण उपयोग करेंगे तो क्या कर सकते हैं, हम संसाधनों की बचत कर सकते हैं। संसाधनों की बचत करने से क्या लाभ होगा कि जो भविष्य की पीढ़ियां है, जो भविष्य की पीढ़ियां है, इनके लिए संसाधन है वो आसानी से उपलब्ध हो जाएंगे। ओके, तो यहाँ पर क्या बात की जाती है, जो संसाधन है उनके हम करते हैं दक्षतापूर्ण उपयोग की बात, दक्षतापूर्ण उपयोग की बात करते हैं, और दूसरी हम क्या बात करते हैं, संसाधनों के संरक्षण की। अब देखिए संसाधनों के संरक्षण से मतलब ये नहीं है कि हम इस, हम इसका उपयोग करना बंद कर दें। संरक्षण का मतलब है कि हम इस तरह से अगर इसका उपयोग करें तो यही क्या है, संरक्षण है। संरक्षण का मतलब ये नहीं होता है कि हम इसका यूज करना बंद कर दें, बल्कि हम यूज कैसे करें, इसका दक्षतापूर्ण उपयोग करें, तो यही क्या कहलाता है, संसाधन संरक्षण कहलाता है। देखिए संसाधन संरक्षण से कुछ लोग ऐसा समझ लेते हैं कि अगर हम जल संरक्षण की बात कर रहे हैं तो जल संरक्षण की बात की जा रही है तो हम जल का उपयोग करना बंद कर दें। ओके, तो जल संरक्षण अगर आपको कहीं देखने को मिलता है क्वेश्चन में और कहा जाता है कि या हम जल का उपयोग करना बंद कर दें, तो इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं होता है, बल्कि जल संरक्षण का मतलब होता है कि हम इसका उपयोग किस तरह से करें, दक्षतापूर्ण उपयोग करें। ओके, तो आप लोग समझ गए होंगे कि संरक्षण का मतलब क्या होता है। इसका मतलब ये नहीं होता है कि हम इसका यूज करना बंद करते हैं, बल्कि हम इसका उपयोग कैसा करें, दक्षतापूर्ण करें, अनुकूलतम इसका उपयोग करें। ओके, अब देखिए यहाँ पर मैं आपको एक चीज और दिखाता हूँ कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट है, इसके कुछ गोल निर्धारित किए गए हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये यूएन का लोगो है, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये इसके सत्रह गोल है। ओके, जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट है इसके सत्रह गोल निर्धारित किए गए हैं। अगर हम इनमें से किसी को भी छोड़ देते हैं तो हम सस्टेनेबल डेवलपमेंट का जो गोल है उसको अचीव नहीं कर सकते हैं। और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है और कई बार एग्जाम में पूछा जाता है, इसलिए मैं यहाँ पर आपको इसके बारे में बताता हूँ ये कौन कौन से सत्रह गोल है। इसमें एक है नो पॉवर्टी, यानी कि गरीबी नहीं होनी चाहिए। अगर गरीबी होगी तो हम जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट है उसको अचीव नहीं कर सकते हैं, इसीलिए हमें सभी तबकों पर ध्यान देना है। अब आपको समझ में आया कि हम एक आदिवासी है उसको भी क्यों उठाना चाहते हैं, उसकी आर्थिक क्रियाओं को क्यों बेहतर करना चाहते हैं, तो यहाँ पर आपको समझ में आ गया क्योंकि हम सतत विकास के लक्ष्य को प्राप्त करना चाहते हैं।
इसी तरह इसको ध्यान से देखिए, बहुत ज़्यादा पूछा जाता है और अगर आप मेंस के आंसर राइटिंग करना चाहते हैं किसी पर भी तो आप इसको कोटेशन के रूप में दे सकते हैं। साथ में आप यहाँ पर देख सकते हैं जीरो हंगर। ओके, अभी मैं इसको कनेक्ट करके भी दिखाऊंगा कि किस तरह से होता है। अगर हम जीरो हंगर की बात करें तो यहाँ पर आप स-, देख सकते हैं कि जीरो हंगर का मतलब होता है कि भूखमरी नहीं होनी चाहिए, यानी कोई भी भूखा नहीं रहना चाहिए। देखिए जीरो हंगर के बाद हम लोगों ने इसमें गोल रखा है, वो है good health and wellbeing. Good health का मतलब है कि सभी को स्व-, जो स्वस्थ स्वास्थ्य मिले, ओके। और वेलबींग का मतलब है, देखिए स्वास्थ्य, यहाँ पर हेल्थ की बात की जा रही है। गुड हेल्थ का मतलब है कि जो बीमारियां हैं उससे रोग मुक्त रहें। लेकिन वेलबींग का मतलब यहाँ पर ये है जैसे कि उन्हें स्वच्छ पर्यावरण मिलना चाहिए, रात में उन्हें शांति मिलनी चाहिए जिससे अच्छे से वो सो सकें। तो ऐसी चीजें हैं वो वेलबींग में रखी जाती हैं। और जो स्वास्थ्य है जैसे कि बीमारियां हो गई और सारी चीजें हो गई वो इसमें रखी जाती हैं। तो देखिए इसमें कितनी अच्छी बात कही गई है। देखिए गुड हेल्थ का मतलब है कि <clears throat> उनका स्वास्थ्य अच्छा रहना चाहिए, लेकिन साथ में और चीज़ों का भी ध्यान रखना है जिससे वो एक गुणवत्तापूर्ण जीवन व्यतीत कर सकें, ओके। और यहाँ पर आप देख सकते हैं क्वालिटी ऑफ लाइफ, ये सॉरी क्वालिटी एजुकेशन की बात की गई है, जो गुणवत्तापूर्ण शिक्षा है उसकी बात की गई है। ना केवल यहाँ पर एजुकेशन की बात की गई बल्कि, बल्कि एजुकेशन के साथ में यहाँ पर क्वालिटी शब्द जोड़ा गया है। तो आप इन चीज़ों का ध्यान रखिए, केवल हमें ऐसी शिक्षा नहीं चाहिए कि किसी के पास डिग्री है लेकिन वो पढ़ना भी नहीं जानता, ओके। तो हम केवल जो डिग्री है उस पर नहीं फोकस करते हैं, बल्कि क्वालिटी के साथ एजुकेशन दे, देना चाहिए, उनके लिए स्किल डेवलप करना चाहिए, ओके। तो पांचवें नंबर पे इस पे जो गोल रखा गया है वो है जेंडर इक्वलिटी, मतलब महिलाएं हैं और पुरुष हैं उनको बराबर अधिकार मिलने चाहिए, हम उन्हें बराबर लेके आए। ऐसा नहीं है कि किसी चीज में महिलाओं की भागीदारी कम है पुरुषों की ज्यादा है, ओके। तो ऐसा नहीं करना है। देखिए कई जगह पर आपको महिलाओं जो हैं उनकी मोनोपोली देखने को मिलेगी, जैसे कि एयर होस्टेज होते हैं और बहुत सी चीज़ें होती हैं वहाँ पर, लेकिन वो चीज़ अलग है। आप ऐसा मत बोलिएगा कि वहाँ पर वो लोग हैं तो वहाँ पर पुरुषों को भी उतना ही ले जाना चाहिए। देखिए जो क्या होता है यहाँ पर मैं एक चीज़ आपको बता देता हूँ, दो चीज़ें होती हैं। अगर हम किसी के लिए आरक्षण देते हैं, देखिए अगर हम सबल वर्ग होता है और एक होता है कमजोर वर्ग, एक होता है सबल वर्ग और एक होता है कमजोर वर्ग। अब देखिए सबल वर्ग का मतलब क्या है, सबल वर्ग में ही पुरुष आता है, ओके। क्योंकि आप अगर आपने हिस्ट्री पढ़ा होगा तो देखा होगा महिलाओं के साथ में पहले काफी ज्यादा शोषण हुआ था। तो जो सबल वर्ग को अगर सपोर्ट किया जाता है तो वो क्या आता है, वो विशेषाधिकार में आता है। लेकिन कब, जो कमजोर वर्ग होते हैं उनके लिए कोई विशेष प्रावधान किया जाता है तो उसके लिए आरक्षण कहता है, ओके। तो अगर आप इनको अगर आप, अ, सपोर्ट करेंगे तो ये विशेषाधिकार में आएंगे, लेकिन अगर हम कमजोर वर्गों का सपोर्ट करेंगे तो ये किस में आएगा, ये आरक्षण में आएगा। और ये गलत नहीं है क्योंकि उनके साथ पहले बहुत ही दमन शोषण हो चुका है, इसलिए हम उन्हें कंपनसेशन एक तरह से दे रहे हैं, तो इतना समझ लीजिए। ओके, अब यहाँ पर हमने जो छठा गोल रखा है वो है क्लीन वाटर एंड सैनिटाइजेशन। देखिए क्लीन वाटर, हमें केवल जल नहीं, ऐसा नहीं है कि हमने किसी गांव में जल पहुंचा दिया कि बहुत सारा जल है, लेकिन हमें उसके साथ में ध्यान रखना पड़ेगा क्लीन। तो इन वर्डों को ध्यान से देखिए, हमें सिर्फ जो पानी है उसकी उपलब्धता नहीं करानी, बल्कि हमें शुद्ध जल चाहिए। कैसा जल चाहिए? शुद्ध पेयजल चाहिए। ओके, और सैनिटाइजेशन, जैसे कि आजकल आप देख सकते हैं कि घर घर शौचालय की बात की जा रही है, तो वो भी सैनिटाइजेशन में आता है कि हम स्वच्छता का विशेष ध्यान रखें। ओके, अब देखिए यहाँ पर सारी चीजें हैं, उनके वर्ड ध्यान से देखिए। देखिए अफोर्डेबिलिटी, मतलब हमें ऐसी अफोर्डेबिलिटी के साथ में क्लीन एनर्जी देना है। अफोर्डेबिलिटी का मतलब ऐसा है कि हमने हर जगह बिजली पहुंचा दी, मान लेते हैं कि हर गांव में हमने बिजली पहुंचा दी, लेकिन बिजली का रेट है वो दस रुपए यूनिट कर दिया। अब जो कमजोर लोग हैं, जो गरीब लोग हैं, वो दस रुपए यूनिट की भुगतान ही नहीं कर पा रहे, तो ऐसी भी क्या, ऐसा भी क्या फायदा कि हमने सौ परसेंट इलेक्ट्रिसिटी कर दिया गांव में, लेकिन सभी अफोर्डेबिलिटी नहीं है ना उनकी, कि वो उसको पे करने में सक्षम नहीं है। तो हमें कैसी एनर्जी वहां पर पहुंचानी है अफोर्डेबिलिटी के साथ में, मतलब वो उसको अफोर्ड कर सके, हमें सस्ते दर पर बिजली पहुंचानी है। साथ में बिजली कैसे पहुंचानी है, क्लीन एनर्जी पहुंचानी है। इसीलिए हम विंड एनर्जी, आप लोग देख सकते हैं विंड एनर्जी, सोलार एनर्जी की बात कर रहे हैं, वो क्यों कर रहे हैं, क्योंकि हमें क्लीन एनर्जी चाहिए। ओके, जो कोयले के द्वारा विद्युत का उत्पादन होता है वो हमारे वायु के लिए बहुत ज़्यादा घातक है, इसलिए हम उसके लिए क्या कर रहे हैं, रिड्यूस कर रहे हैं और उसकी जगह पर क्या ला रहे हैं, क्लीन एनर्जी ला रहे हैं। ओके, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि डिसेंट वर्क के साथ में हमें इकोनॉमिक ग्रोथ चाहिए। ओके, इकोनॉमिक ग्रोथ भी होगा तभी हम सस्टेनेबल डेवलपमेंट का गोल है वो अचीव कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर, यहाँ पर दिया रखा है इंडस्ट्री यानी कि उद्योग, इनोवेशन। ओके, अब इसके साथ में इंफ्रास्ट्रक्चर। अगर देखिए इंडस्ट्री को हमें डेवलप करना है तो हमें इनोवेशन लाना पड़ेगा, और इनोवेशन और इंडस्ट्री को डेवलप करने के लिए हमें क्या चाहिए, आधारभूत संरचना चाहिए, यानी कि इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए। तो सारी चीजें हैं। देखिए जो यूएन के द्वारा ये निकाला गया है, तो क्या इस पे बहुत सालों तक वर्क हुआ, उसके बाद ये आपको देखने को मिला। आपको इसको अगर आप ऐसे ही देख लेंगे तो आपको लगेगा कि यार इसमें क्या दिया रखा है, कुछ नहीं दिया रखा है। लेकिन अगर आप इसको ध्यान से एनालिसिस करेंगे तो आपको देखने को मिलेगा कि इसमें एक एक वर्ड है उसकी इंपॉर्टेंस है। आप यहाँ पर देखेंगे कि हमें रिड्यूस करना है क्या, इनइक्वालिटी को, यानी कि जो असमानता है उसको हमें रिड्यूस करना है। देखिए दो चीजें हैं, एक होती है असमानता, यहाँ पर देखिए मैं सारी चीजें आपकी क्लियर कर देता हूँ। एक होती है असमानता, और दूसरी होती है विविधता, डाइवर्सिटी जिसको बोलते हैं। देखिए जो विविधता होती है वो असमानता नहीं है। जैसे कि बहुत सारे आदिवासी लोग हैं, बहुत सभी की संस्कृतियां अलग हैं, वो क्या है, वो डाइवर्सिटी है, विविधता है, उसको हमें समाप्त नहीं करना है। ऐसा नहीं करना है कि हमें एक संस्कृति लेके आना है, सारी भाषाओं की जगह पर एक भाषा लेके आना है, सारी जो रीति रिवाज है उनको हटा करके एक लेके आना है। ये असमानता नहीं है, ये विविधता है। ओके, असमानता क्या है, जैसे कि जो गरीबी है, अमीरी है और जो भेदभाव होता है, ये है असमानता, ना कि जो विविधता है। विविधता कभी कभी भी असमानता ना समझिए। ऐसा ना सोचिए कि अगर कोई पैजामा कुर्ता पहनता है, कोई कोट पहनता है, तो इसको हमें रिड्यूस करके एक लेके आना है कि सभी पैंट पैंट और शर्ट पहनेंगे। ओके, तो ये क्या है, ये विविधता है। तो विविधता को हमें नहीं हटाना है, बल्कि किसको हटाना है, असमानता को हटाना है। देखिए ये बहुत से लोग यहाँ पर गलत कर देते हैं, अगर वो क्वेश्चन की डिमांड नहीं समझ पाएंगे और गलत कर देंगे। इसीलिए मैं आपको अच्छे से बता देता हूँ कि रिड्यूस करना है हमको, असमानता रिड्यूस करना है, ना कि विविधता। जो समाज में विविधता है उसको हमें कभी भी रिड्यूस नहीं करना है, बल्कि उसको बढ़ाना है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सस्टेनेबल हमें ऐसी सिटी चाहिए जो सस्टेन रहे। ऐसा नहीं है कि आज हमने किसी शहर का विकास किया और बाद में उसकी कंडीशन काफ़ी बेकार हो गई, और हमें ऐसी ही कम्युनिटी चाहिए जो सस्टेन कर सके। अब देखिए इसका क्या मतलब है, इसी के लिए हमें क्या पढ़ना जरूरी है, जो अर्बन और रूरल डेवलपमेंट है उसका कॉन्सेप्ट यहीं से आया है। इसीलिए आप लोगों के लिए रूरल और अर्बन डेवलपमेंट है वो सिलेबस में स्पेशली रूप से मेंशन किया गया है। ओके, तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, साथ में यहाँ पर देख सकते हैं रिस्पॉन्सिबल जो कंजम्पशन है और प्रोडक्शन। देखिए आप रिस्पॉन्सिबल होंगे और रिस्पॉन्सिबल होने के साथ में आप क्या करेंगे, उसका उपभोग करेंगे। ओके, जब रिस्पॉन्सिबल होंगे और रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ किसी चीज़ का उपभोग करेंगे और आप उपभोग करेंगे तो हमें उस चीज़ का प्रोडक्शन भी तो करना पड़ेगा। ऐसा तो है नहीं आपने उसका उपभोग कर लिया, कंजम्पशन कर लिया तो चीज़ों की कमी आ जाएगी ना। जब चीज़ों की कमी आ जाएगी, इसीलिए इसमें नेक्स्ट दिया रखा है प्रोडक्शन। आप क्या करना है तो रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ आपको किसी चीज़ का यूज करना है। ओके, और यूज करेंगे तो उसका आपको क्या करना पड़ेगा, उत्पादन भी करना पड़ेगा, वरना चीज़ों की कमी हो जाएगी। इसीलिए हमारा जो बारहवां गोल है इसको भी ध्यान में रखना है। इसके अलावा देखिए यहाँ पर बात की गई है तेरहवें में क्लाइमेट एक्शन, यानी कि हमें पर्यावरण को भी ध्यान रखना है, जो क्लाइमेट एक्शन है उसको भी ध्यान रखना है। और लाइफ बिलो वाटर का मतलब है कि हमें जो मरीन लाइफ है उसको भी प्रोटेक्ट करना है। ऐसा नहीं है कि हम तो पृथ्वी पर रहते हैं और समुद्र में इतना ज़्यादा प्रदूषण कर दे रहे हैं कि वहाँ की जो मरीन लाइफ है वही डिस्ट्रॉय हो जा रही है, तो ऐसा नहीं करना है, क्योंकि इनडायरेक्टली रूप से सब कुछ कनेक्टेड है। आपको लगेगा कि समुद्र में कुछ भी हो, हम तो स्थल पर रहते हैं, हमें इससे क्या प्रभाव पड़ता है, इससे बहुत प्रभाव पड़ता है। जब हम लोग एनवायरनमेंट पढ़ेंगे तो आपको समझ में आएगा। इसी के साथ में ना केवल हमें जो लाइफ बिलो वाटर है, केवल जो मरीन लाइफ है उसको ही प्रोटेक्ट नहीं करना है, बल्कि जो लैंड पर लाइफ है, यानी कि जो स्थल पर जो लाइफ है उसको भी प्रोटेक्ट करना है। साथ में हमें क्या चाहिए, सस्टेनेबल डेवलपमेंट का जो गोल है वो क्या है? Peace, justice and strong institution. देखिए ये कितनी अच्छी चीज़ है, यहाँ पर आप ध्यान से देखिए। पीस, शांति, शांति कब मिलेगी? समाज में शांति कब आएगी? जब लोगों को न्याय मिलेगा। देखिए अगर लोगों को न्याय नहीं मिलेगा तो क्या होगी, कभी शांति हो सकती है? नहीं। लोग विरोध करेंगे, आंदोलन करेंगे तो कभी भी शांति नहीं होगी। तो इसीलिए इसमें पहले लिखा है पीस। अब पीस कब आएगा? जब लोगों के लिए जस्टिस मिलेगा। तो इसमें नेक्स्ट क्या दिया रखा है? जस्टिस। ओके, और जस्टिस कब मिलेगा? जब हमारे पास एक सशक्त संस्थान होंगे, जैसे कि न्यायपालिका होगी, वो सशक्त होगी, तभी तो वो जस्टिस दे पाएगी, वरना वो कभी जस्टिस दे पाएगी क्या? तो इसीलिए हमने नेक्स्ट इसमें क्या लिखा है? स्ट्रॉन्ग इंस्टीट्यूट। देखिए सब कुछ कनेक्टेड है। आपने देखा पीस, पीस कब मिलेगा? जब जस्टिस होगा। जस्टिस कब मिलेगा? जब स्ट्रॉन्ग इंस्टीट्यूट हमारे पास होंगे। ओके, इसी तरह आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हमें पार्टिसिपेशन चाहिए इस गोल को अचीव करने के लिए, तो इसलिए इसको लास्ट में रखा गया। तो यही सत्रह गोल हैं जिनको आप देख सकते हैं और काफी इंपॉर्टेंट है। अब देखिए आपको मैं कुछ दिखाता हूँ यहाँ पर, इसको पहले क्लीन कर देता हूँ थोड़ा। अब देखिए पॉवर्टी है, अगर हम गरीबी को हटाएंगे तो गरीबी हटेगी तो क्या आएगा, लोग भूखे नहीं रहेंगे, लोगों के पास पैसा होगा, वो अच्छे से खाना पीना खाएंगे। जब वो अच्छे से खाना पीना खाएंगे तो क्या वो लोग स्वस्थ रहेंगे, हेल्थी रहेंगे। ओके, तो हम इस गोल को भी अचीव कर सकते हैं। जब लोग स्वस्थ रहेंगे तो स्वस्थ होने के बाद क्या करेंगे, जब मन कहते हैं नहीं है कि जब मन स्वस्थ होता है तो हमें शिक्षा भी अच्छी मिलती है, मतलब स्वस्थ मस्तिष्क में ही सरस्वती का वास होता है। तो इसीलिए नेक्स्ट हमने क्या रखा है, इसमें एजुकेशन रखा है। अगर लोगों के लिए एजुकेशन मिलेगी तो जेंडर इक्वलिटी आएगा, क्योंकि स्त्री पुरुष पुरुष को अगर हम देंगे यहाँ पर एजुकेशन देंगे तो वो क्या आएंगे, तो यहाँ पर जेंडर इक्वलिटी अपने आप आ जाएगी। तो ये क्या है, देखिए एक दूसरे से सब कुछ कनेक्टेड है। अगर आप इसको ध्यान से देखेंगे तो सब कुछ कनेक्ट होते हुए आपको दिखाई देगा। ओके, चलिए अब हम लोग देखते हैं कि जो हमने सारे डेवलपमेंट की बात की थी उन्हें वन बाय वन देखते हैं। ओके, जिससे अब हम एक दूसरे को कंपेयर भी कर पाएंगे। अब देखिए जो हमारा जो टॉपिक था, ये कल वाला टॉपिक था, यही हम लोग पढ़ रहे थे। अब हम लोग कंपेयर करते हैं कि इकोनॉमिक ग्रोथ का मतलब क्या है, इकोनॉमिक डेवलपमेंट का मतलब क्या है, इंक्लूसिव डेवलपमेंट और सस्टेनेबल डेवलपमेंट। अब मैं यहाँ पर ही इसको बता दूं जिससे आप अच्छे से इसको कंपेयर कर पाएंगे। देखिए आर्थिक समृद्धि का मतलब है, हम लोगों ने इसमें देखा था कि इनकम बढ़नी चाहिए, मतलब आय बढ़नी चाहिए। जैसे कि जीडीपी बढ़ रही है तो हम उसे क्या कहेंगे, इकोनॉमिक ग्रोथ बोलेंगे। जैसे इसमें क्या देखा जाता है, सिर्फ आय बढ़नी चाहिए, मतलब नंबर बढ़ने चाहिए, सौ से हो गया दो सौ, दो सौ से हो गया तीन सौ, तीन सौ से हो गया चार सौ, मतलब नंबर बढ़ रहे हैं, यही सफिशिएंट है, इतना ही हमने देखा। जैसे कि जब हम आज़ाद हुए थे तो मान लीजिए पहले हमारे पास ना ही संसाधन थे, गरीबी बहुत थी, तो पहले हमने एटलीस्ट इतना समझा कि हमें पहले अपनी जीडीपी तो बढ़ानी चाहिए, फिर हम आगे के गोल के बारे में सोचेंगे। फिर क्या हुआ, समय के साथ में हम लोगों को समझ में आया केवल नंबर बढ़ना ही ज़रूरी नहीं है, यानी कि जीडीपी बढ़ना ही ज़रूरी नहीं है, आय बढ़ना ही ज़रूरी नहीं है, बल्कि ये आय सभी की बढ़ना ज़रूरी है। तो इसमें क्या हम लोगों ने इकोनॉमिक डेवलपमेंट में क्या जोड़ दिया कि इसमें सभी का लाभ होना चाहिए।
सभी का लाभ होना चाहिए। ओके, तो इसमें क्या है, इसमें नंबर तो बढ़ने चाहिए, नंबर बढ़ने के साथ में लाभ है वो भी सभी का होना चाहिए। तो हम क्या बोलेंगे, इकोनॉमिक डेवलपमेंट बोलेंगे। देखिए, तब हमने कहा कि चलिए सभी का लाभ भी हो रहा है तो यही हमारे लिए पर्याप्त नहीं है, बल्कि इसमें क्या है, इसमें ना केवल सभी का विकास हो, सभी का विकास तो इसमें ऐड ही था, बल्कि इसमें एक चीज और ऐड कर दी गई, चौतरफा विकास। चौतरफा विकास मतलब केवल हमें आर्थिक विकास नहीं चाहिए, बल्कि आर्थिक विकास के साथ में हमें सामाजिक विकास, राजनीतिक विकास, साथ में सांस्कृतिक विकास, यानी कि हमें इन चीजों का भी विकास चाहिए। ओके, केवल हमें लोगों की आय नहीं बढ़ानी है, बल्कि हमें इन सब का भी विकास करना है। तब हम लोगों ने सोचा नहीं यार ये भी हमारे लिए पर्याप्त नहीं है। फिर हम लोगों ने यहाँ पर सस्टेनेबल डेवलपमेंट की बात की, तो हमने यहाँ पर क्या किया, पर्यावरण को जोड़ दिया। पर्यावरण को क्यों जोड़ दिया, हम लोगों ने सोचा कि केवल हम डेवलपमेंट कर रहे हैं यार तो ये पर्याप्त नहीं है, हो सकता है अभी हमारे पास संसाधन है, अगर, अगर हम यहाँ पर पर्यावरण को ध्यान में नहीं रख रहे हैं तो हो सकता है जो भविष्य की हमारी पीढ़ी है उनके लिए संसाधन ही ना बचे और पर्यावरण को ही हम डिस्ट्रॉय करते हैं तो हम ऐसे डेवलपमेंट का क्या करेंगे कि हमारे लिए आगे लाइफ ही ना बचे। तो हमने सस्टेनेबल डेवलपमेंट में क्या जोड़ दिया, हमने जोड़ दिया पर्यावरण। पर्यावरण क्यों जोड़ा, क्योंकि हम भविष्य की पीढ़ियों की आवश्यकताओं का ध्यान रखना चाहते हैं। तो आपको यहाँ पर एक चीज समझ में आई कि यहाँ पर पहले हमने सबसे पहले, जैसे हमारा देश सबसे गरीब था तो हमने पहले एटलीस्ट समझा कि हमारी इनकम तो बढ़नी चाहिए। फिर हमने बाद में सोचा कि इनकम बढ़ना ही पर्याप्त नहीं है, बल्कि सबकी इनकम बढ़नी चाहिए। तब हमने देखा कि केवल हमें इनकम नहीं बढ़ाना है, बल्कि हमें और भी डेवलपमेंट करना है, जैसे कि सामाजिक, आर्थिक के साथ में सामाजिक हो गया, राजनीतिक हो गया, सांस्कृतिक हो गया, इनमें भी विकास होना चाहिए। फिर हमने सोचा कि केवल हमें विकास ही नहीं करना है, बल्कि हमें पर्यावरण को ध्यान में रखते हुए विकास करना है। इसी को कहते हैं सस्टेनेबल डेवलपमेंट। ओके, इतनी सारी चीजें आपको समझ में आ गई और मैंने एक सा, एक साथ सबको समराइज कर दिया। अब देखिए मैं यहाँ पर आपको एक चीज़ बता देता हूँ जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। देखिए हम लोगों का अभी क्या है, अब दिसंबर आने वाला है, नवंबर तक हमने पूरा जो हमने प्रोग्राम लॉन्च किया था ये कंप्लीट हो चुका है। ओके, ये कंप्लीट हो चुका है, अब हम लोग मेंस स्टार्ट करेंगे। ओके, हम मेंस कब स्टार्ट हो रहा है, एक दिसंबर को। एक दिसंबर से आपका मेंस स्टार्ट होगा। आपको अभी जल्दी ही एक वीडियो मिल जाएगी जिसमें मैं आपको पूरा प्रोग्राम दे दूंगा और उन्हें आप आराम से पढ़िए और आपको अब टास्क थोड़ा ज़्यादा मिला करेगा। साथ में मैं एक और अनाउंसमेंट करना चाहता हूँ, जो हमारा ये फर्स्ट बैच था, सेकंड बैच भी हम लॉन्च करेंगे, लेकिन ये एक जनवरी से होगा। तो आप लोग अगर इससे जुड़ना चाहते हैं तो जुड़ सकते हैं और ये टोटली फ्री ऑफ कॉस्ट है, आपको कोई भी पे नहीं करना है। ओके, अब देखिए अगर आपको कोई भी डाउट रहता है तो आप लोग पूछ सकते हैं, आप लोग मुझसे जुड़ सकते हैं इस टेलीग्राम पर। ये टेलीग्राम का लोगो है, आप देख सकते हैं, प्ले स्टोर से जाकर के इसको इंस्टॉल कर सकते हैं। इसका लिंक आपको हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन है उसमें भी मिल जाएगा, कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। अगर नहीं मिलता है फिर आप मुझे कमेंट करिए और बताइए। और आप लोगों के लिए अगर ये वीडियो पसंद आती है तो लाइक भी करिए और नीचे कमेंट करिए। कमेंट करेंगे तो मेरा मोटिवेशन बना रहता है। ओके, चलिए अगर आप इस टास्क के बारे में और ज़्यादा जानना चाहते हैं तो आपको वीडियो मिल जाएगी ऊपर, आप आई बटन में जाकर के देख सकते हैं। ओके।